हलो तो नमस्कार दोस्तों कैसे है आप दोस्तों कॉपी राइट यह एक बहुत ही बड़ा समस्य है यूटूब पर तो आप अगर कोई सा भी किसी का भी यूजर का कॉंटेंट को थोड़ा सा भी अपने वीडियो में यूज करते हो तो यूटूब आपके उपर फेंक के मारता है कॉपी राइट को तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि अगर आपका एक ब्लॉगिंग चैनल है या और कोई कैटेगोरी रिलेटेटर चैनल है जहां पर आपको म्यूजिक हर वीडियो में जरूरत पड़ती है लेकिन अगर कोई सा भी मतलब म्यूजिक का बैक्डाउंड में यूज करते हो तो वहां आपको कॉपी राइट मिल जाता है तो दोस्तो वीडियो तक इतना दुर बने रहने के लिए अपका बहुत बहुत धन्यवाद तो अभी से कर दीजिए वीडियो को बिग लाइक दोस्तो ऐसी तरह का बहुत सारा वीडियो आपको यूटूब पर मिल जाएगा जहां पर बहुत फायदयमान वीडियो भी यूटूब पर है लेकिन आज की इस वीडियो में मैं सेफ आपको एक ही टीक बताऊंगा जो बहुत आसान टीक है इसको आप बहुत आसन तरीके से उपर यूज़ कर सकते हैं चलिए बीना टाइम मोश्ट के मैं चलता हूँ मेरे मोबाइल स्किन पर और वहाँ पर जाके मैं टोटल पॉसेस आपको दिखा देता हूँ तो दोस्तो सबसे पहले आप अपना Google Chrome ओपन कर लिजिए ओपन कर लिने के बाद उसको डिक्स्टॉब मोड में कर लिजिए और उसके बाद आप अपना जो इमेल आइडी है जिससे मतलब अपना चैनल आपका चैनल वेरिफाई है वह ओपन कर लिजिए जैसे मैं यहां क्या हूँ अगर आपका कोई सभी अकाउंट यहां पर अटाच नहीं होगा तो आपको साइन इन दिखाएगा तो आप सिधा यहां पर आ जाएए यहां पर यह कilly समने एक नएा इंटरफैस कुल के आजाएगा यहां पर देख लिजिए आपको जाना है वीडियो मैंचर में तो वीडियो मैंचर में क्लिक कर देजिए Salem क्लिक करने के बाद आपके सामने और एक निउँ इंटरफेस open होगा तो यहां पर देख लिजिए creator studio आपका open हो चुका है तो यहां पर सीधा scroll करते करते नीचे आईए यहां पर देख लिजिए create का एक option है तो इसके उपर simple साइक बार tap कीजिए tap करने के बाद आपके पास new window open होके आ जाएगा तो यहां पर देख लिजिए उपर लिखा है audio library इसके बाद लिखा है नीचे free music और यहां पर sound effect तो अगर यहां पर देखेंगा free music के अंदर तो यहां पर आपको बहुत सरा music देखने को मिल जाएगा कुछ कुछ music आपको जाना पहचाना लगेगा तो यहां पर आके आपका जो 1% music है आप वो download कर सकते हैं यहां पर देख लिजिए search का option है तो यहां पर जाके आप search करके music को attach sorry download कर सकते हैं तो यहां पर देख लिजिए mood का एक option दिया है इसके अंदर आप बहुत सरा mood का music पा स सकते हैं मतलब यहां पर सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं तो यहां पर इंस्टुमेन का भी आप्शन आपको मिल जाता है और यहां पर चलिए आप चलते हैं साउंड एपक्त में और जाके देखते हैं हम यहां पर क्या खास म्यूजिक मिलता है तो यहां पर मैं चला आया आन करके मैं दिखाता हूँ तो चलिए मैं यहां से कोई सब यह कैटेगोरी को सिर्फ दिखाने के लिए आपको मैं चूज कर लेता हूँ तो मैं यहां से स्पोर्ट्स वाला ही करता हूँ तो जैसे ही मैं स्पोर्ट्स किया तो यहां पर बहुत सरा आ तो यह जो fast वाला है मैं इसको download में लगाऊंगा तो इसके पर मैं simple से एक बार tap कर देता हूँ जैसे ही मैं tap करा तो यहाँ पर देख लीजिए यह download हो गया यहाँ पर उपर देख लीजिए right बला एक icon आगया मतलब यह download हो गया तो free music में चलते हैं जाने के बाद यहाँ से भी एक music को download हम करेंगे तो mood के उपर चलते हैं जाने के बाद यहाँ पर देख दीजिए sorry instrument के उपर चलते हैं चलने के बाद यहाँ पर देखे base base के उपर क्लिक करके मैं यहाँ से भी एक music को download करूंगा तो यहाँ पर in the shadow इसको ही डाउनलोड कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए उपर डाउनलोड हो रहा है तो ऐसे आप दोस्तों यहाँ से कोई साभी फ्री मीजुक को चूज कर सकते हैं इसमें आपको कॉपी राइट बिल्कुल नहीं आएगी तो दोस्तों कॉपी राइट यह जो फंडा है बहुत दिन से यूटूब पर है लेकिन इतना ज्यादा स्ट्रीक नहीं था तो पहला बाला जो कॉपी राइट का मतलब वहाँ पर जो फंडा था वह इतना ज्यादा स्ट्रीक नहीं था हाली में इतना ज्यादा स्ट्रीक कर दिय दोस्तो एही था टोटल कम्प्लीट फंडा कॉपी डाइट को लेके और दोस्तो मैं आपको बता दिया कि किस तरह से आप किसी भी कॉंटेंट को मतलब म्यूजिक को अपने वीडियो में यूज कर सकते हो विदाउट कॉपी राइट पर दोस्तो उम्मीद करते हूं इस वीडि सबसे पहले मिल जाएगा और इंस्टागाम के उपर चाहता टाइम में आक्टिव रहा था हूं तो फॉलो मुझे यार जरूर करना तो दोस्तों मिलते आगले वीडियो में तब दक के लिए सी यू गुडबाई जय हिंत जय भारत